देखिए इस तरीके से यहाँ पे हम लेस लगा लेंगे। अब देखिए हमारा फ्रंट की भाग जो है कुछ इस तरीके से दिखाई देगा आपको। आज मैं इस अंगरखा डिजाइन टॉप की कंप्लीट कटिंग और स्टिचिंग सिखाने वाला हूं। इस डिजाइन को बनाने के लिए मैंने बुंडी प्रिंट चंदेरी लिया है जो एक मीटर है। इसकी बॉडी में लगाने के लिए मैंने एक मीटर अस्तर भी लिया है, आपको कम लगेगा। इसकी घेरे में लगाने के लिए प्लेन चंदेरी लिया है जो ये सवा मीटर के आसपास है। इसका जो मेजरमेंट है वो कुछ इस तरीके से मेजरमेंट है, आप जो है अपने सूट या कुर्ती की मेजरमेंट से बना सकते हैं। सबसे पहले हम बैक की पार्ट कटिंग करेंगे, तो यहाँ पे हम सीधा निशान लगा देते हैं। तो जो भी आपकी टॉप की बॉडी की लंबाई होगा उसमें आपको एक इंच प्लस करके यहाँ पे निशान देना है। जैसे कि मेरे केस में पंद्रह इंच है तो मैं सोलह इंच पे निशान लगा रहा हूं। जितना आपका मेजरमेंट आया होगा शोल्डर का उतना कंप्लीट मेजरमेंट रखना है। मेरे में साढ़े बारह इंच है तो उसका आधा सवा छह इंच में रखूंगा। यहाँ पे आपको पौना इंच शोल्डर स्लोप देना है। उसके बाद आर्म होल निकालने के लिए जो भी आपका फुल चेस्ट होगा उसमें भाग देना है छह से, जो भी मेजरमेंट आएगा उसमें प्लस कर देना है पॉइंट टू फाइव से लेकर पॉइंट हाफ इंच तक। इसमें आ रहा है फाइव पॉइंट नाइन वन, मैं इसमें सिक्स इंच कंप्लीट लूंगा इस निशान से नीचे ऐसे। अब जो भी मेजरमेंट हमारा यहां आया है वही मेजरमेंट हम यहां पे ले लेंगे और इस निशान को कुछ इस तरीके से मिला देंगे। अब उसके बाद स्केल को इस तरीके से रखना है, इस लाइन को सीधा कर लेना है। जितना भी आपका अपर चेस्ट का मेजरमेंट होगा उसमें आपको पॉइंट टू फाइव लूजिंग ऐड करके यहाँ पे मार्क करना है। यहाँ पे जो होगा हमारा सवा आठ इंच होगा, एट पॉइंट टू फाइव, उसमें आप डेढ़ से दो इंच फिटिंग की मार्जिन रख सकते हैं। इधर के साइड में आपको एक इंच अंदर के साइड ऐसे निशान देना है। अब इस निशान को इस तरीके से मिला देना है। ये जो मेन निशान है उसे एक इंच मैंने अंदर लिया, ये हमारा परफेक्ट निशान हुआ, उसमें पाव इंच बढ़ा दिया मैंने पॉइंट टू फाइव, तो सवा आठ इंच। और उसके बाद यहाँ पे फिटिंग के लिए इतना। अब इस तरीके से निशान लग गया। अब इस निशान को आपको यहां मिलाना है। नेक की चौड़ाई मैं इसमें तीन इंच ले रहा हूं, तो आपको कटिंग जो करना है वो पौने तीन इंच पे करना है ऐसे, और ये निशान को इस निशान से ऐसे मिला देना है। अब ये जो मैंने एक इंच अंदर की साइड किया है ये आपको सिर्फ और सिर्फ फ्रंट में देना है, बैक में नहीं देना है। बैक में अगर आप डॉट देना चाहते हैं तो डॉट भी दे सकते हैं। तो जो भी हमारा यहाँ पे मेजरमेंट होगा कमर का साढ़े सात इंच, ये हमारा परफेक्ट होता है। इसमें हम एक इंच डॉट ऐड करेंगे तो यहां तक हमारा परफेक्ट होगा। अब यहां से हम डेढ़ इंच ये वाला एक्स्ट्रा ले लेंगे और इस निशान को ऐसे मिला देना है आपको। कमर में कोई भी लूजिंग ऐड नहीं करना है।
अब नेक ड्रॉप जो है मैंने 9 इंच लिया है, आप अपने हिसाब से कम ज्यादा कर सकते हैं। और जितना हमने यहाँ लिया है उससे हम आधा इंच बढ़ा, पाव इंच बढ़ाकर यहाँ पे निशान लेंगे, यानी कि पौने तीन इंच के जगह पे तीन इंच कर देंगे। अब इसको हम इस तरीके से लेंगे और इसको जो है ऐसे वाला गोलाई दे देंगे। आर्म होल कुछ इस तरीके से लेना है। तो इसमें मैंने डॉट दिया है, इसलिए हमें क्या करना है, यहाँ पे छह सूत ऊपर करना है, छह सूत यहाँ पे ऐसे, और इस जगह से इस जगह ऐसे मिलाना है। ये मैंने समझाया है फ्रंट के लिए, तो इसको हम कट कर देते हैं, फ्रंट में समझाएंगे। अब इसको ऐसे यहां से मिलाना है, ऐसे देखिए इस तरीके से। अब यहाँ पे आप नाप कर देख सकते हैं कि आपका आर्म होल परफेक्ट आ रहा है या नहीं आ रहा है। नहीं आ रहा होगा अगर आपका आर्म होल परफेक्ट, तो आप इस निशान को नीचे कर सकते हैं और वहां से आर्म होल ले सकते हैं। जब इसमें अगर डॉट लगाते हो तो आपको यहाँ पे पौना इंच यानी पॉइंट सेवन फाइव ऊपर करना है। अगर आप यहाँ पे डॉट नहीं लगाते तो ये वाला निशान आपको ऊपर नहीं करना है। तो अब ऐसे लेकर और ऐसे कर देंगे, यहाँ पे निशान लगा देंगे डॉट का, ठीक है, और यहाँ से यहाँ इसको ऐसे मिला देंगे। सेम ब्लाउज की जैसा मैंने बैक कटिंग किया है। बैक की गला हम बाद में कटिंग करेंगे। अब हमें फ्रंट कट करना है। फ्रंट कट करने के लिए मैं इसको ऐसे घुमा दूंगा। अब क्या करना है आपको, यहाँ पे छह इंच के आसपास ऐसे निशान देना है एक, या पांच इंच भी आप दे सकते हैं, ऐसे निशान लगा देना है। उसके बाद जो बैक हमारा था उसको ऐसे ले लेना है। अब यहाँ पे जो है हमारा कपड़ा थोड़ा सा कम हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा और अंदर कर लेंगे। इस निशान को हम कट कर देंगे और इसको हम यहां से लेंगे। ऐसा मैं इसलिए किया क्योंकि यहां पे एक इंच हमारा डॉट हो रहा है, एक इंच हमें और डॉट बढ़ाना है। अब क्या करना है, पहले तो हम इसको सीधा कर लेते हैं आपको समझने के लिए। बैक से फ्रंट में यहां पे आधा इंच लंबाई बढ़ा देना है। यहां पे आपको सेम निशान लगा देना है और आर्म होल भी आपको सेम कर देना है। उसके बाद यहां से यहां आपको ऐसे क्रॉस मिला देना है और यहां पे नेक की चौड़ाई जो है आपको सेम ले लेना है। ये वाला जो निशान है इसको भी आपको यहाँ पे ऐसे लगा देना है और इस जगह पे आपको ये वाला जो डेढ़ इंच दिख रहा है, ये डेढ़ इंच आपको यहाँ पे ले लेना है और इस निशान को ऐसे मिला देता हूं। तो ये हमारा फिटिंग वाला निकल गया और इसी को रखकर इसको ऐसे यहाँ पे ये निशान लगा देना है। अब मैं आपको समझा दूं कि इसको ऐसे था और ये जो था हमारा यहाँ पे ऐसे, ये जो हमारा ये वाला जो निशान बना, देखिए ये वाला, वो यहां से ऐसे आएगा अंदर एक इंच, ठीक है। अब इसको हम ऐसे करेंगे ऐसे था ऐसे ऐसे मिला देंगे और इसको उल्टा रखकर ऐसे और यहाँ पे निशान लगाएंगे। अब जो डॉट देना है आपको फ्रंट में सवा तीन इंच, उसके बाद हमारा यहाँ पे दो इंच मार्जिन हुआ है, एक इंच मैंने इधर लिया और एक इंच हमारा ये वाला हो गया, तो दो इंच। तो यहाँ पे आपको दो इंच पे ऐसे निशान लगाना है, ये हमारा डॉट हो जाएगा। अब इसको आपको ऐसे मिला देना है। डॉट यहां से कैसे लोगे बता दे रहा हूं मैं, पौने दस इंच आपका बस्ट पॉइंट आएगा और इस जगह से हम इसको ऐसे साढ़े तीन इंच लेंगे, यहां साढ़े तीन, तो यहां से हमें लेना था सवा तीन, मिस्टेक हुआ है, ये यहां आएगा और यहां से दो इंच आएगा यहां। इससे जो है, इससे आपको लगभग अढ़ाई इंच नीचे तक डॉट लेना है, या दो इंच आप कर लीजिए, आपको ऐसे डॉट लगाना है इस तरीके से, यहां तक आपको डॉट देना है। और नेक ड्रॉप जो है यहां से सात इंच ये वाला है पक्का, ये निशान हमारा नहीं है, फिर से मैं बता रहा हूं। अब इसको कुछ इस तरीके से इस निशान से इस निशान पे ऐसे मिलाना है, थोड़ा सा और शेप देंगे हम इसमें। उसके बाद हम इसको जो है ऐसे करके छोड़ देंगे। जब हम यहाँ पे डॉट लगा लेंगे उसके बाद हम ए यहाँ से नीचे मिलाएंगे, तो इसके लिए हम अभी सीधा सीधा ऐसे कटिंग कर लेंगे। मैं कट करके दिखाता हूं इसको। यहाँ पे हम एक कट लगा देंगे ताकि हमें पता रहे। अब आपको इसमें चेंज क्या करना है बैक में, वो देख लीजिएगा ध्यान से। ये दोनों हमारा सेम कटा है, लेकिन बैक की गला जो है वो ज्यादा डीप है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इस साइड आधा इंच हम कम करेंगे। देखिए आधा इंच ऐसे करके दिखाता हूं, कम करेंगे शोल्डर, और इसको ऐसे रखिए, देखिए यहां से ऐसे रखिए तो आपका जो नेक है वो यहां पे आ गया, ठीक है, इस जगह आ गया। अब इस नेक को ऐसे मिला दीजिए और इसको जो है कट कर दीजिए। अब आपको मेन फैब्रिक ले लेना है, इस तरीके से ऐसे हम बिछा लेंगे इसको। देखिए ऐसे फोल्ड करके पहले हम बैक कट कर लेंगे कपड़ा बचाने के लिए। तो ऐसे करूंगा मैं, रफ कटिंग कर लूंगा, इसको साइड में रख देंगे। अब यहाँ पे आपको ऐसे खोलकर और इसको बैठाना है। देखिए आपको इस तरीके से बैठा लेना है जवाबी, तो इस तरीके से आपको इसको कट कर लेना है। ये ऐसा कटिंग हो गया, ओके। उसके बाद इसी में हम कट कर लेंगे स्लीव, तो कंप्लीट हमारा एक मीटर जो है फैब्रिक लग जाएगा बॉडी में। स्लीव कट करने के लिए आपको क्या करना है मैं बताता हूं। ऐसे नाप लेना है, उसके बाद आपको लंबाई माप कर निशान लगा लेना है एक इंच एक्स्ट्रा करके। उसके बाद यहां से आपको साढ़े तीन इंच मेजरमेंट करना है।
जो हमने ऐसे में यहाँ से यहाँ छह इंच लंबाई लिया है उसमें आधा इंच बढ़ा देना है, ठीक है। ऐसे छह इंच लिया है तो ऐसे हम साढ़े छह इंच कर देंगे, प्लस डेढ़ इंच ऐसे बढ़ा देंगे और यहाँ पे आपको दो इंच कर देना है और इस तरीके से आपको निशान लगा देना है। अब उसके बाद यहाँ पे जो भी है मेजरमेंट और डेढ़ इंच मार्जिन ऐड कर देना है। यहाँ पे फ्रंट का कट लगाया है मैंने। उसके बाद बारी आती है इसका। देखिए अब इसको कैसे लेना है मैंने मेजरमेंट में बताया है, आप उसके हिसाब से चार इंच ऊपर नीचे आप कर सकते हैं दोनों पल्ला में। पहले मैं इसका किनारी काट कर हटा देता हूं। अब इसका लंबाई आप देख लीजिए, ये डबल फोल्ड है, देखिए पच्चीस दूना पचास इंच है, ठीक है। तो सवा मीटर कपड़ा है हमारा ऐसे में, आप इसको कम या ज्यादा भी रख सकते हैं। अब क्या करेंगे, हम इसको सिंगल कर देंगे। अब हमारा टोटल लंबाई जो था, देखिए यहाँ पे समझिएगा, टोटल लंबाई 27 इंच है, उसमें हम बॉडी जो है माइनस कर देंगे 15 इंच, तो 12 इंच बचेगा। तो 12 इंच के जगह पे हम इसको 14 इंच कटिंग करेंगे, 2 इंच एक्स्ट्रा करके। देखिए यहां से ऐसे 14 इंच पे निशान लगा देंगे और ऐसे हम कट कर लेंगे इसको। ये हमारा हो गया। उसी के बाद आपको ऐसे रखना है, देखिए ऐसे, देखिए इस तरीके से आपको बिछाना है और यहाँ पे आपको इसको चार इंच कम कर देना है। ऐसे में आप थोड़ा सा इससे कम रख सकते हैं, तीन इंच भी रख सकते हैं, ऐसे भी रख सकते हैं। मैं तीन इंच वाला भी बताता हूँ, थोड़ा बड़ा ही कटिंग करता हूँ। ऐसे रख के तीन इंच और फिर इसको भी हम कट कर लेंगे। अब ये जो है हमारा इस तरीके से बैठेगा, देखिए इस तरीके से यहाँ पे हम अटैच करने वाले हैं। तो चलिए अब इसकी स्टिचिंग कैसे करना है वो देख लेते हैं। देखिए सबसे पहले इसका हम बैक बनाएंगे। बैक बनाने के लिए आपको क्या करना है, गला पलटी कर लेना है, ठीक है। तो ऐसे रखकर अच्छे से सेट कर लीजिए या आप टाचनी लगा लीजिए इस तरीके से, और उसके बाद हम गला पलटी कर लेंगे। राउंड जगह पे आपको छोटे-छोटे कट लगा लेना है, ऐसे करके आपको एक सिलाई लगा देना है। अब इसको ऐसे कर देना है अच्छे से। एक इस पर हम कच्चा सिलाई लगा देंगे इस तरीके से। अब उल्टा करके और इस सभी जगह पे सिलाई लगा देंगे। अब जो भी इसका एक्स्ट्रा मार्जिन है उसको हम कट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे हम डॉट लगा लेंगे।
अब जो है हमारा बैक कंप्लीट तैयार हो चुका है। अब हम फ्रंट की भाग बनाएंगे। फ्रंट की भाग बनाने के लिए क्या करना है, आपको इसको रखना है साइड में और यहाँ पे इसको ऐसे डबल करके, और ये वाला जो हमने यहाँ पे डॉट का निशान दिया था यहाँ पे ऐसे सुई डालकर होल कर देना है ऐसे, ताकि आपको समझ में आए कि यहाँ तक हमारा डॉट रहेगा। और एक कट लगाएंगे ऐसे। अब इसमें हम जवाबी डॉट लगाएंगे पहले। ये हमारा इस साइड का हो गया, तो अब इसको ऐसे करके उल्टा करके और इस साइड का लगाएंगे। अब हमारा ये जो है कुछ इस तरीके से बन गया। अब क्या करना है, हमें इसको मिलाना है। यहाँ पे हम दो कप्स रखेंगे इस तरीके से। देखिए ये जो है हमारा पॉइंट बनेगा। अब इसको इस पे रख कर इस तरीके से मिलाएंगे। अब जैसा मैं बैठाया हूं इसको ऐसे बैठाकर आपको सबसे पहले शोल्डर मेजरमेंट करना है। ऐसे शोल्डर जो है इसमें हमने साढ़े बारह इंच कटिंग किया था और एक इंच बढ़ गया, साढ़े तेरह इंच हो गया। तो ये परफेक्ट है। परफेक्ट इसलिए क्योंकि एक इंच हमारा मार्जिन में चला जाएगा, दब जाएगा। ठीक है, तो ऐसे हमने बैठा दिया। अब इससे क्या हुआ कि हमारा जो शेप है वो परफेक्ट निकल कर आएगा। ओके, तब नीचे ध्यान से देखिएगा, मैं इसमें जो भी एक्स्ट्रा पार्ट है उसको मैं कट करूंगा ऐसे। देखिए नीचे वाला भाग एकदम स्ट्रेट हो गया है। अब इसको जो है यहां से आपको मिला देना है। देखिए इस जगह से लेंगे हम, जो भी एक्स्ट्रा हो रहा है ऐसे मिला देंगे। देखिए इस तरीके से आपको प्रॉपर बैठा देना है ऊपर का भाग, और सेम दूसरा वाला भी इसी तरीके से हम कट कर देंगे। अब इसको हटाकर और जो भी इसमें एक्स्ट्रा होगा उसको हम कट कर लेंगे। इतना करने के बाद आपको ये दोनों सिलाई को खोल देना है। अब हम मेन पल्ला ले लेंगे और मेन पल्ला पे इसको हम पलटी कर लेंगे और ऐसे रख देंगे और इसमें हमें गला पलटी करना है। और साथ में यहाँ पे भी इस तरीके से कर देना है। मैं एक करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे कट भी आपको लगा देना है और इस तरीके से यहाँ पे भी सिलाई लगा देंगे।
उसके बाद ऐसे पलटी कर देना है। यहाँ पे एक कच्चा सिलाई दे देंगे और इस तरीके से एक पक्का कर देंगे। जो भी इसका एक्स्ट्रा मार्जिन है उसको कट करके निकाल देंगे। अब वापस इसमें दोनों पल्ले के साथ में इसको हम डॉट लगा देंगे, ऐसे लेकर। देखिए इस तरीके से हो गया। अब दूसरा वाला को भी हम सेम इसी तरीके से बना लेंगे। देखिए अब दोनों पल्ला तैयार करने के बाद कुछ इस तरीके से हमारा बॉडी दिखाई देगा। अब यहाँ पे हम लेस लगाएंगे यहाँ और यहाँ दोनों जगह पे। इसको ऐसे ले लेंगे और ए वाला लेस लगाने वाला हूँ इसमें मैं, और इस जगह पे मैं यहीं से लगा के छोड़ दूंगा। तो देखिए दोनों में लेस लगाने के बाद मैंने प्रेस लगा लिया अच्छे से। अब कुछ इस तरीके से दिखता है। अब हमें विशेष ज्यादा कुछ करना नहीं है। यहाँ पे जो है ऐसे करके बैक से मिला लेना है, ये वाला पार्ट, नीचे का पार्ट जो है, ये देखिए ऐसे करके आपको बैक से परफेक्ट एडजस्ट कर लेना है। तो इतना पे हमें परफेक्ट है। अब हम यहाँ से यहाँ सिलाई लगा देंगे इसमें। उसके बाद यहाँ से हम सिलाई लगाएंगे। तो इसके लिए ये वाला को निकाल देंगे। अब कुछ इस तरीके से आपको ये दिखेगा। देखिए कितना परफेक्ट हो गया। और बैक को भी मैंने इस तरीके से लेस लगाकर और प्रेस लगा दिया अच्छे से। अब हम क्या करेंगे, नीचे का जो घेर है उसको बनाएंगे। अब ये वाला जो पल्ला है हमारा हाई लो वाला, इसको ले लेना है और यहाँ पे हम थोड़ा थोड़ा और इसको लंबाई जो है कम करेंगे, ठीक है। और ये दोनों में पहले हम लेस लगा लेंगे। ये वाला लेस हम लगाने वाले हैं इसमें, तो डायरेक्ट लेस लगाएंगे इसमें। और इसको ऐसे करके पक्का कर देंगे। दोनों में हम सेम इसी तरीके से लगा लेंगे। गेदर्स देने के लिए क्या करना है, ऐसे ले लेना है इसको। उसके बाद यहाँ पे आकर और इस तरीके से गेदर्स देना है। देखिए ऐसे करके आपको नाप लेना है, ठीक है।
तो यहाँ से यहाँ तक हो गया। इसी तरीके से हम छोटा वाला एक पल्ला और बनाएंगे बैक के लिए, और उसके बाद जो बड़ा वाला पल्ला है उसको भी हम सेम तरीके से बना लेंगे। जैसा मैंने इसको बनाया वैसा आपको अभी और एक पल्ला ऐसा वाला बनाना है और उसके बाद दो पल्ला और जो इससे बड़ा है हाई वाला उसको बना लेना है। देखिए मैंने फ्रंट का जो भाग है घेरे का वो इस तरीके से मैंने ज्वाइन कर दिया है और बना दिया है, और फ्रंट में ही सिर्फ लेस लगाया है। आप चाहे तो बैक में भी लगा सकते हैं। इस तरीके से ये दिखेगा। ये फ्रंट की साइड में जोड़ूंगा, कैसे जोड़ना है वो मैं बताता हूँ आपको। यहाँ पे ले लूंगा ऐसे और ऐसे उल्टा रखकर यहाँ पे जोड़ दूंगा। ऐसे मैंने जोड़ दिया। यहाँ पे अब एक सिलाई और लगा दूंगा मैं, इस तरीके से दिखेगा। अब यहाँ पे भी हम चाहे तो लेस लगा सकते हैं। देखिए इस तरीके से यहाँ पे हम लेस लगा लेंगे। अब देखिए हमारा फ्रंट की भाग जो है कुछ इस तरीके से दिखाई देगा आपको। देखिए ये परफेक्ट फ्रंट की भाग हमारा बन चुका है, एकदम कितना साफ सुथरा बना है वो देख लीजिए आप एक बार। तो फ्रंट तो हमारा कंप्लीट हो गया। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये मैंने इसको कैसे किया, क्योंकि बैक की पार्ट जो देखेंगे तो कुछ इस तरीके से दिख रहा है। देखिए आप, देखिए ऐसा दिख रहा है, तो ऐसा आपको अच्छा नहीं लगेगा। तो ऐसा करने के लिए मैंने क्या किया, ऐसा करने के लिए मैंने हाथ से इसको क्रश किया है। क्रश कैसे किया है वो मैं बैक की पार्ट में करके दिखाता हूं। उसके बाद बैक की पार्ट सेम इसी तरीके से बनाऊंगा और उसके बाद शोल्डर कैसे ज्वाइन करना है वो मैं दिखाऊंगा। ठीक है, तो बैक की पार्ट बनाते हैं। देखिए ये कुछ इस तरीके से है। ओके, अब हमने क्या किया है, यहाँ पे इसको ऐसे पकड़ा है, देखिए ऐसे करके, ऐसे ऐसे करके ऐसे खींच दिया है, ऐसे कर दिया है। तो ये जो है ऐसा थोड़ा क्रश हो गया। अभी और करना है, मैं दोनों को कर लूँ फिर दिखाऊँ आपको। अब ऊपर वाले भाग को भी ले लूंगा। ये नया है तो एक धुलाई के बाद ये ऑटोमेटिक हो जाएगा। तो अब क्या करूंगा, अब यहाँ पे ऐसे पकड़ूंगा, देखिए ऐसे ऐसे, ये हमारा कपड़ा क्रश हो गया। ठीक है, अब देखिए, अब आपको लग रहा है ना कि सेम उस तरीके से हो गया। तो इसको भी हम बैक में सेम तरीके से ज्वाइन कर देते हैं जैसा मैंने फ्रंट का भाग बनाया है। तो देखिए इस तरीके से हमारा बैक की पार्ट भी बन गया है। बैक में यहाँ नीचे लेस नहीं लगा हुआ है। अब इसका हम शोल्डर ज्वाइन करेंगे। शोल्डर ज्वाइन करने के लिए इसको ऐसे करके उल्टा कर देंगे, बैक की पार्ट को उल्टा कर देंगे और फ्रंट की पार्ट को हम सीधा रखेंगे। पक्का हमें शोल्डर ज्वाइन करना है तो इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पे आपको ऐसे करके मिलाकर पहले कच्चा सिलाई देना है एक, देखिए इस तरीके से। ऐसे जोड़ने के बाद अब हम इसको उल्टा कर देंगे। ये कप्स मैं इसमें लगा नहीं रहा हूं, बहुत सारे लोग कमेंट्स करने लगते हैं, मैं सिर्फ दिखाने के लिए रखा हूं ऐसा। अब यहाँ पे ऐसे करके पक्का कर देंगे।
तो शोल्डर ज्वाइंट जो है हमारा हो गया है। तो देखिए इस तरीके से हमारा शोल्डर ज्वाइंट हो गया है। अब मैं क्या करता हूँ, इसमें स्लीव अटैच करके और साइड की सिलाई लगाकर, नॉर्मल तरीके से साइड की सिलाई लगेगा, साइड की सिलाई लगाकर मैं आपको फाइनल पीस दिखाता हूं कि कैसा दिखता है। तो इस तरीके से हमारा अंगरखा स्टाइल शॉर्ट टॉप बनकर तैयार हो चुका है। आप इसे प्लाजो पे पहन सकते हैं और आप इसे स्कर्ट यानी लहंगे पे भी पहन सकते हैं, जैसा कि फोटो में दिखाया गया है। इसका लुक कैसा लग रहा है आप लोग कमेंट्स करके जरूर बताइएगा कि आपको पसंद आया या नहीं आया। इसकी जो finishing है वो भी हमें बताइएगा कि finishing कैसा आया है और आप लोग ऐसा finishing बना सकते हैं या नहीं बना सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।